तो अभी तक आप पढ़ चुके हैं आवियू, आवियू के बाद आपने सारणिक पढ़ा, सारणिक के बाद आपने उसे सम्मंदित कुछ प्रगुणों को पढ़ा है अब इन दोनों का उपयोग करके हम आगे देखेंगे आवियू के प्रकार, सहखंडज आवियू, किसी आवियू से हम सहखंडज आवियू कैसे ग्याद करते हैं, प्रतिलोम आवियू और फिर इन सब को पढ़ लेने के बाद हम युगपत समी करणों को हल करने के लिए आविय का प्रियोग करेंगे तो चलिए आईए देखते हैं इन चीजों को सहखंडज आव्यू एडवाइंट आफ अमेट्रिक्स तो माल लो कि कैपिटल ए ये एक मेट्रिक्स है और इसे हम दर्सा रहे हैं ए आईजे से इसका जो करम है ये एन क्रॉस एन का एक वर्ग आव्यू है माल लेते हैं कि कैपिटल ए आईजे सारनिक ए में अव्यव ए आईजे का सहखंड है तब आव्यू ए आईजे आव्यू ए का सहखंडज सारनिक कहलाता है आव्यू Aij के परिवर्थ आव्यू अर्थात Aij का डैश को आव्यू A का सह खंडज या एडज्वाइंट कहते हैं तो इस प्रकार यदि capital A equal to यह n cross n का एक आव्यू है जिसके अव्यू है A11, A12, A13 up to A1n इस प्रकार जो दूसरा रो है यह है A21, A22, A23 up to A2n और अंत में जो रो है वह उसके अव्यूद कुछ इस प्रकार है A1, A2, A3 और up to A1n तब हम लिख सकते हैं कि capital Aij का जो आव्यू है इसको हम लिख पाएंगे capital A11, A12, A13 up to A1n इसी प्रकार दूसरा रो capital A12, A21, A22, A23 up to A2n और अंत में जो रो होगा वह कुछ इस प्रकार है capital A N1, capital A N2, capital A N3 up to capital A Aann तब हम लिख पाएंगे कि adjoint A equal to adja, adjoint को short form में adj ऐसा लिखते है तो adjoint A equal to Aij का dash तो यहाँ पर dash का मतलब है उसका परिवर्थ आव्यू परिवर्थ आव्यू अर्थात रो को कॉलम में और कॉलम को हम रो में बदल देंगे तो यहाँ पर जो रो के अव्याव थे वो कॉलम के अव्याव हो जाएंगे अर्थात रो पर्थम रो के अव्याव कुछ इस प्रकार होंगे दूसरा रो ए टुवर्ण ए टुडू अपटू ए एन टू और अंत में हमें रो जो प्राप्त होगा वह कुछ इस प्रकार होगा a1n, a2n up to ann अब देखते हैं कि सहखंडज कैसे ग्याद करते हैं अरथा सहखंडज ग्याद करने की विदी तो पहला पद में कुछ इस प्रकार करेंगे कि दिये हुए वर्ग आव्यूह में प्रत्यक अव्याव को उसके सहखंडज से विस्थापित कर दीजे दूसरे पद में हम यह करेंगे कि इस प्रकार प्राप्त आव्यू का परिवर्त आव्यू ग्याद कीजिए जो अभिष्ट सहखंड़ज होता है प्रमे का कथन कुछ इस प्रकार है कि यदि capital A एक वर्ग आव्यू है तो A into adjoint A बराबर adjoint A into A बराबर determinant A into I जहाँ capital I एक आव्यू है जिसका करम वही होगा जो A का करम है तो इसके लिए हम लोग एक आव्यू मान करके चलते हैं कि यह capital A है और इसके आव्याव है capital A एक आव्यू है जो की n x n करम का है और इसके आव्याव कुछ इस प्रकार है A11, A21, A31 up to A1N ये पहला रो इसका दूसरा रो A21, A22 up to A2N और इस प्रकार अंत में एक रो प्राप्त होगा AN1, AN2 up to ANN जो कि N cross N का है तब यदि हम इसका Adjoint निकाले तब हमें मिलेगा LDJA अर्थाथ Adjoint A equal to अब ये भी एक आवियू है जो कि N cross N का है और इसके जो अब्यव है वह है A11, A21 up to A N1 इसका दूसरा रो A12, A22 up to A N2 और इस प्रकार अंत में जो रो है वह है A1N, A2N up to A NN तो यदि हम जो गुणनफल प्राप्त करें अर्थाथ A into Adjoint A का I और जैथ अवियू हमें जो प्राप्त होगा वह है A की आयत पंक्ती तथा Adjoint A की जैथ इस्तम्भ के संगत अवियूं के गुणनफलों का योगफर अर्थाथ अर्था गुणनफल में प्रत्येक अग्रग विकर्ण का अव्यव डेटर्मिनेंट A है तथा इसके अतिरिक्त प्रत्येक अव्यव शून्य है तो A into Adjoint A बराबर हम एक डाइगोनल मैट्रिक्स लिख सकते हैं जिसके विकर्ण के सभी अव्यव डेटर्मिनेंट A है और सेश अव्यव शून्य है तो यहां से हम डेटर्मिनेंट A को कॉमन ले सकते हैं और उसके बाद जो अव्यव सेश होगा वह भी एक विकर्ण आव्यू होगा जिसका प्रत्य विकर्ण का आव्यव एक होगा दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि जो मैट्रिक्स हमें प्राप्त हो रहा है I वह N क्रॉस N करम का एक इकाई आव्यू है तो इस प्रकार हम यहां लिख सकते हैं Adjoint A into A equal to Determinant A into I. अता A into Adjoint A बराबर Adjoint A into A बराबर Determinant A into I. अगला है अव्यूत करमनिय आव्यूह या विचित्र आव्यूह एंग्लिश में कहते हैं Singular Matrix. तो यदी एक वर्ग आव्यूह ए अव्यूत करमनिय या विचित्र कहलाता है यदी Determinant A बराबर 0. तो इसे उधारन के माद हम समझते हैं कि यदी Capital A equal to यह 2 cross 2 का मैंट्रिक्स है जिसके रो के आवयाव है 2, 3 और दूसरे रो के आवयाव है 1, 3 बटे 2. तो इसका जो Determinant होगा इसे हम लिखेंगे Determinant A बराबर Determinant 2, 3 और 1, 3 वर्टे 2. सरल करेंगे तो 2 और 3 वर्टे 2 का तिर्यक गुणा, रिंट 3 और A का गुणा. सरल करने पर 3 रिंट 3 बराबर 0. तो इस प्रकार A एक अव्यूत करमनिय आवयू है. अब देखते हैं व्यूत करमनिय आवयू या साधारन आवयू. एंग्लिश में कहते हैं कि नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स और रिगुलर मैट्रिक्स. A एक वर्ग आवयू. यदि वर्ग आवयू कैपिटल A व्यूत करमनिय या साधारन आवयू कहलाता है. यदि डिटर्मिनेंट A इस नॉट इकवल टू जीरो. अर्थात जो आवयू हमें दिया गया है उसको सारनिक बना करके यदि सरल करें. और उसका मान यदि शुन्य के बराबर प्राप्त ना हो तो ऐसे वर्ग आवयू को भ्यूत करमनिय या साधारन आवयू कहते हैं. उदारन के लिए यदि A इकवल टू वन टू टू थ्री फोर. ये दो टू क्रॉस टू का एक मैट्रिक्स या आवयू हैं. तो determinant A बराबर हम लिखेंगे वन टू टू थ्री फोर. सॉल करने पर फोर माइनस सिक्स इकवल टू माइनस टू विच इस नॉट इकवल टू जीरो. अतह कैपिटल ए या अतह A एक व्यूत करमनिय आवयू है. अब आगे देखते हैं सह खंडज आवयू के गुण. प्रॉपर्टीस अफ एडजॉइंट मैट्रिक्स. तो इसमें पहला गुण यह है कि यदि A कोई वर्ग आवयू हो तो A इंटू एडजॉइंट A बराबर एडजॉइंट A इंटू A बराबर डिटर्मिनेंट A इंटू I जहां I एक वर्ग आवयू है जिसका करम A के करम के समान है. यह हम लोगों ने थोड़ी देर पुर्व एक प्रमिय देखा था यह वही गुण धर में जिसको हमें सिद्ध किया था. दूसरा गुण यदि A कोई वर्ग आवयू हो तो एडजॉइंट A डैश इक्वल टू एडजॉइंट A होल डैशॉइंट तीसरा गुण सममित आवयू का सहखंडज आवयू भी सममित होता है. चौथा गुण विकण आवयू का सहखंडज आवयू भी विकण आवयू होता है. और पांचवा गुण धर्म यदि A और B एक ही क्रम के वर्ग आवयू हो तो एडजॉइंट अफ A इंटू B इकल टू एडजॉइंट अफ B इंटू एडजॉइंट अफ A. यहाँ पर आपको क्रम को ध्यान देना वश्क है. एडजॉइंट A और B दोनों प्रोड़क्ट में हैं, उसका एडजॉइंट निकाला जाए, एडजॉइंट B का जो प्रोड़क्ट मिलेगा, एडजॉइंट B जो मिलेगा, औरएडजॉइंट A मिलेगा, दोनों का गुण के बराबर या गुणनफल के बराबर होगा तो इस प्रकार और कुछ आव्यू के प्रकार देखते हैं जिसका की उप्योग हम प्रश्णों को सरल करने के लिए करेंगे तो यदि आव्यू एक एक वर्ग आव्यू है आव्यू ए वर्ग आव्यू है यदि आव्यू ए पहला कसन है कि लाम्बिक आव्यू और्थोगोनल मेट्रिक्स हो तो यदि आपको आई सी प्राप्त होता है तो उस मेट्रिक्स को या उस आव्यू को हम प्रती के इंद्रज आव्यू कहते है सममित आव्यू या सेमेट्रिक मेट्रिक्स यदि आड़ एक वर्ग आव्यू ए या फिर एक पावर टी एक वर्ग वर्ग आव्यू प्राप्त हो या फिर A का power t equal to minus A सम्सम आविव या i-dempotent matrix A square equal to यह आपको A प्राप्त होता है तो हम A को सम्सम आविव या i-dempotent matrix कहते हैं शुन्य शम आविव या nilpotent matrix यहदि A का power m equal to 0 हो यह सुन्य आविव प्राप्त हो तो हम वर्ग आव्यूह A को घात M का शुन्य सम आव्यूह कहते हैं इस प्रकार यदि A square equal to 0 प्राप्त हो तो हम कहेंगे कि वर्ग आव्यूह A घात 2 का शुन्य सम आव्यूह है अव्यूत क्रमणिय आव्यूह या singular matrix आपने देखा कि determinant A equal to 0 होता है तो उसे हम आव्यूत क्रमणिय आव्यूह या singular matrix कहते हैं और आव्यूत क्रमणिय आव्यूह या साधारन आव्यूह determinant A is not equal to 0 यदि A और B दो समान करम के वर्ग आव्यूह हो तो हम लिख सकते हैं determinant of A B equal to determinant A into determinant B जहां determinant A या D E T A equal to determinant A है तो एक तृतिय कोटी का आव्यूह दिया गया है जो कि 3 by 3 का है इसके अव्यूह कुछ इस प्रकार हैं एक शुन्य दो एक शुन्य तीन दो एक इसका हमें सखंड़ज आव्यूह ग्यात करना है तो इसे सरल करने के लिए पहले हम आव्यूह लिखते हैं तो दिया गया आव्यूह है माना कि ये ए है ये अव्यूह है एक शुन्य दो दो एक शुन्य और तीन दो एक ये अव्यूह दिया गया है और हमें सखंड़ज आव्यूह ग्यात करने के लिए कहा गया है सखंड़ज आव्यूह ग्यात करने के लिए हमें पहले सभी अव्यावों का सहखंड जग्याद करना होगा या सहखंड जग्याद करना होगा तो चलिए सहखंड जग्याद करते हैं आपको यह पता है कि AIJ equal to minus 1 का power I plus J MIJ यह होता है M का मतलब minor या उपसारणिक होता है तो एक-एक अव्याव का हम लोग पहले सहखंड जग्याद कर लेते हैं तो A11 यहाँ पर यह A11 है इसका उपसारणिक है एक-शुन्य-दो-एक तो यह हमें मिल जाएगा minus 1 का power 1 plus 1 M11 अर्थात यह धनात्पक संखिया मिलेगी अर्थन एक और इससे गुणा करेंगे तो M11 सारणिक का मान एक-शुन्य-दो-एक सरल करते हैं एक से इसका गुणा करेंगे मिल जाएगा एक और रिंड दो से शुन्य का गुणा करेंगे शुन्य तो इस प्रकार A11 आपको मिल गया है एक इसी प्रकार A12 यह आपको मिल जाएगा minus M12 इस आव्याव के रो और कॉलम को छुपा दीजे तो जो उपसारणिक बचेगा या उपसारणिक बनेगा वो होगा 2-0-3-1 तो इसे हम लिखेंगे 2-0-3-1 सरल करते हैं आपको मिल जाएगा 2 इसी प्रकार A13 यह आपको मिल जाएगा M13 तो इस रो और कॉलम को छुपाईए 2-1-3-2 2-1-3-2 सरल करते हैं 2 दुनी 4 रिंड 3 बराबर 1 यहाँ पर यह माइनस चिन है तो यहाँ पर यह रिंड चिन के साथ में यह रिंड आ जाएगा तो उत्तर में हमें जो मिल रहा है यह रिंड 2 है इसी परकार आगे सरल करते हैं 1-2-1 तो यह 2 और 1-3 तो यहाँ पर यह रिंड चिन के साथ में 2-1 मिल जाएगा तो इस अव्याव का जो उपसारनिक है इस रो और कॉलम को छुपाईए 0-2-2-1 0-2-2-1 सरल करते हैं यह 0 मिल जाएगा रिंड और यह पहले से जो रिंड का चिन है यह पहले से रिंड का चिन है और 0 रिंड 2 और 2-4 सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा धन 4 इसी परकार A-2-2 हम ग्याद कर लेते हैं यह आपको मिल जाएगा M-2-2 M-2-2 इस अव्याव को रो और कॉलम को चुपाईए उपसरानिक बचेगा 1-2-3-1 1-2-3-1 सरल करते हैं 1 रिंड 6 बराबर रिंड 5 A-2-3 यह आपको मिल जाएगा रिंड M-2-3 इस अव्याव यह जो अव्याव जहाँ पर है इसके रो और कॉलम को चुपाईए दब यह और यह तो आपको मिल जाएगा 1-3-2 1-3-2 सरल करते हैं 2 और यह रिंड 6 बराबर यह आपको मिल जाएगा 2 आगे हम याद करते हैं 1-3-1 यह यह है तो इसके रो और कॉलम को चुपा दीजे यह आपको मिल जाएगा M-3-1 तो यह अव्यव है इसका रो और कॉलम चुपाईए 0-2-1 0-2 0-2-1 सरल करेंगे तो यह 0-2 तो यह A-3-1 जो है यह आपको मिल रहा है इसी प्रकार A-3-2 यह आपको मिल जाएगा M-3-2 तो यह 2 की बात हो रही है इसके रो और कॉलम को चुपाईए 1-2-2 0-1-2-2 सरल करेंगे तो यह मिल जाएगा 0-2-2-4 तो इस प्रकार यह आपको मिल रहा है 0-4 लेकिन यहाँ पर यह पहले से रिंट चिन ने तो यह रिंट चिन ने हाँ पर और माइनस तो माइनस पर माइनस आपको मिल जाएगा प्लस अब A-3-3 तो यह आपको मिल जाएगा M-3-3 यह जो अव्यव है इसके रो और कॉलम को चुपाईए 1-0-2-1 1-0-2-1 सरल करते हैं 1-0-1 तो इस प्रकार हमें A-1-1, A-1-2, A-1-3 इस प्रकार के सारे अव्यव हमें मिल चुके हैं तो अब हम लोग इसका सखंड़ज लिखते हैं इसको adjoint A यह पढ़ा जाता है और इसके जो अव्यव हैं वो आपको प्राप्त होता है A-1-1, A-1-2, A-1-3 A-2-1, A-2-2, A-2-3 इसी प्रकार A-3-1, A-3-2, A-3-3 सारे अव्यव हमें पता है यह ज्यात है इसका मान हम रख देते हैं तो पहला है एक फिर रिन दो, फिर एक फिर अगला व्यव है चार फिर प्रिन पाँच, रिन दो यह रिन पाँच और यह रिन दो इसके बाद यह रिन दो चार और एक तो यह है सखंड़ज आव्यू A का जो की हमें ग्यात करना था अगला पस्टन दिया गया है कि यदि एक आवियू है A जो की 3 by 3 का है इसके रो के एलिमेंट है पहला रो 1, 0, minus 1 दूसरा रो 3, 4, 5 और तीसरा रो 0, minus 6, minus 7 हो तो सिद्ध कीजिए कि A into Adjoint A equal to Determinant A into I equal to Adjoint A into A यह हमें सिद्ध करना है तो Adjoint A कैसे निकालते हैं पूरू प्रस्टन में हम देख चुके हैं और यहाँ पर I जो है I है यह भी तृतिय कोटी का एक आवियू है विकर्ण आवियू है जिसके सभी विकर्ण आवियू है तो चलिए इसे हल करते हैं दिया गया है आवियू A इसके आवियू है एक शुन्य रिण एक तीन चार पाँच शुन्य रिण छे और रिण साथ तो यह आवियू हमें दिया गया है तो पहले इसका सारानिक का मान हम याद कर लेते हैं इसे सारानिक में बदल देंगे एक शुन्य रिण एक तीन चार पाँच शुन्य रिण छे और यह रिण साथ सरल करेंगे एक और फिर यह साथ और रिण चार का गुणा रिण अठाईस रिण और रिण और रिण धन हो जाएगा ये रिंड 6 और 5 तीस फिर शुन्य और शुन्य के बाद कि वही भी संख्या लिखिए आपको शुन्य ही मिलेगा इस वज़ा से हम उसे यहां पर लिखने ही रहे और फिर ये रिंड एक 6 और 3 और ये रिंड चीने के साथ में है रिंड 18 और 4 और शुन्य शुन्य तो आगे सरल क करेंगे तो 30 में 28 घटाएंगे मिल जाएगा 2 इसी प्रकार ये रिंड और रिंड धन 18 और सरल करने पर आपको मिल रहा है 20 तो सारणिक ए या डिटर्मिनेंट एक अमान हमें 20 प्राप्त हो चुका है अब हमें एड जॉइंट ए निकालने के लिए उसके सारे अव्यव ग्या करते हैं तो यहां पर मैं डारेक्ट लिख रहा हूं आप इसे सरल करेंगे A11 जो आपको प्राप्त होगा ये 2 प्राप्त होगा A12 ये आपको 21 प्राप्त होगा A13 ये आपको माइनस 18 मिलेगा इस प्रकार A21 ये 6 प्राप्त होगा A22 ये आपको माइनस 7 मिलेगा A23 ये आपको 6 मिल जाएगा और A31 ये आपको मिल जाएगा 4 A32 ये आपको मिल जाएगा माइनस 8 और A33 ये आपको मिल जाएगा 4 अब आपको पता है कि हम Adjoint A कैसे लिखते हैं Adjoint A और इसके अव्याव होता है A11, A12, A13 A21, A22, A23 A31, A32, A33 तो इन सारे आवियाव को हम आवियू के रूप में लिख देते हैं A11, 2 2, 21 और फिर ये रिंट 18 फिर इसी प्रकार 6, रिंट 7, 6 और 4, रिंट 8, 4 तो ये हमें Adjoint A प्राप्त हो चुका है अब हमें ग्याद करना है 21, रिंट 7, रिंट 8, रिंट 18, 6 और 4 ये 3 वाई 3 का तो इसको मतला हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा ये भी 3 वाई 3 का प्रोडक्ट मिलेगा अब आवियू का गुणा किस प्रकार करते हैं ये आपको पता है तो पहला जो सारणिक होता है इसके रो से इसके कॉलम के संगत अवियूग का हम लोग गुणा करते हैं अर्थात एक का दो के साथ गुणा होगा, शुन्य का 21 के साथ गुणा होगा, रिंट 1 का रिंट 18 के साथ गुणा होगा और यह हमारा पहला अवयोग बनाएगा तो इसे आप लिखेंगे 2 से 1 का गुणा 2 फिर 0 से 21 का गुणा 0 और फिर रिंड 1 और रिंड 18 का गुणा धन 18 फिर अगला जो अवयोग होगा फिर ये कॉलम से गुणा हो चुका है अब इस दूसरे कॉलम से हम लोग गुणा करेंगे तो 1 का गुणा 6 के साथ तो आपको मिल जाएगा 6 फिर 0 का गुणा 7 के साथ आपको मिल जाएगा 0 फिर रिंड 1 का गुणा 6 के साथ तो आपको मिल जाएगा रिंड 6 इसी प्रकार 1 का गुणा 4 के साथ तो आपको मिल जाएगा 4, 0 का गुणा 8 के साथ मिल जाएगा 0 और रिन 1 का गुणा 4 के साथ तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिन 4 तो इस प्रकार ये जो आवियू है इसका पहला रो के एलेमेंट समय ग्यात हो चुके हैं अब इसी प्रकार दूसरे रो के एलिमेंट गयात करने के लिए इन अवियों के साथ संगत गुणा करेंगे तो इस प्रकार 3 और 2 का गुणा हो जाएगा 6, 4 और 21 का गुणा हो जाएगा 84 और 5 और रिन 18 का गुणा हो जाएगा रिन 90 फिर 3 का गुणा 6 के साथ 18, 4 का गुणा रिन 7 के साथ 28, 5 का गुणा 6 के साथ 30 फिर 3 का गुणा 4 के साथ 12, 4 का गुणा रिन 8 के साथ 32 और 5 का गुणा 4 के साथ 20 फिर इसी प्रकार अंतिम रो से इसका गुणा करेंगे शुन्य का गुणा 2 के साथ शुन्य, फिर रिंड 6 का गुणा 21 के साथ, रिंड 126, रिंड 7 का गुणा रिंड 18 के साथ, आपको जाएगा धन 127, फिर शुन्य का गुणा 6 के साथ, शुन्य, रिंड 6 का गुणा रिंड 7 के साथ, धन 42, फिर रिंड 7 का गुणा 6 के साथ, रिंड 42 सिर्फ प्रकार शुन्य का गुणा 4 के साथ 0 रिंड 6 का गुणा रिंड 8 के साथ धन 48 और रिंड 7 का गुणा 4 के साथ 28 इसको जब सरल करेंगे तो आपको एक आवियू मिलेगा जो की होगा 20, 0, 0, 20 सुन्य, 0, 0, 20 तो इसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं DIAG 20, 20, 20 या फिर इसको दूसरे तरीके से भी लिखा जा सकता है यदि इन सारे यदि इस आवियू से 20 को भेनिश निकाल लिया जाए तो यहाँ पर डाइगोनल आवियू एक, एक, एक यहाँ मिल जाएगा और 20 का जो मान है, यह जो 20 है 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 यह 20 जो है, यह हमें Determinant A पराप्त हुआ था तो इसे हम लिख सकते हैं Determinant A और यह जो है, यह I है तो मान लेते हैं कि यह आपका समीकरण एक है तो A into Adjoint A हमें मिल चुका है अब हम लोग Adjoint A into A यह ग्याद करेंगे पुना Adjoint A और A का हम गोणा करेंगे तो यह आपको दिया गया था 2, 6, 4 21, रिन 7, रिन 8 रिन 18, 6, और 4 और A यह मान आपको दिया गया था 1, 6, रिन 1, 3, 4, 5 0, रिन 6, रिन 7 इन दोनों का गोणा करना है तो सारणी को तो A view का गोणा किस परकार करते हैं यह आपको ग्याद है पहले इस रो का गोणा इसके पहले कॉलम के संगत अवयोव से करेंगे तो 2 का गोणा 1 के साथ करेंगे मिल जाएगा 2 6 का गोणा 3 के साथ करेंगे मिल जाएगा 18 4 का गोणा 0 के साथ करेंगे मिल जाएगा 0 इसी प्रकार 2 का गोणा 0 के साथ इस दूसरे कॉलम के अभयों के साथ करेंगे तो मिल जाएगा शुन्य फिर 6 का गुणा 4 के साथ 24 और 4 का गुणा रिंट 6 के साथ रिंट 24 फिर अंत में ये अंतिम कॉलम से इसका गुणा करेंगे 2 और रिंट 1 का गुणा करेंगे मिल जाएगा रिंट 2 मिल जाएगा 21 फिर रिंड 7 का गुणा 3 के साथ करेंगे मिल जाएगा 21 और 0 का गुणा 8 के साथ करेंगे मिल जाएगा शुन्य फिर 21 का गुणा 0 के साथ शुन्य फिर रिंड 7 का गुणा 4 के साथ रिंड 28 और रिंड 8 का गुणा रिंड 6 के साथ धन 48 अब फिर 21 का गुणा रिं मिल जाएगा इन एक के साथ करेंगे तो मिल जाएगा रिन एकीस रिन साथ का का गुणा करेंगे मिल दाएगा धन 18 शुन्य और चार का गुणा करेंगे मिल दाएगा शुन्य फिर रिन 18 का गुणा शुन्य के साथ करेंगे मिल दाएगा शुन्य छे और चार का गुणा करेंगे मिल दाएगा चोवीस और चार और रिन 6 का गुणा करेंगे मिल दाएगा र तो इस प्रकार इस सारणिक या इस आभियू को जब हम सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा बीस शुन्य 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 बीस शुन्य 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 बीस तो यहां से भी आप 20 को वैनिश ले सकते हैं 1000 1000 10001 तो यहां से आप इसको determinant A लिख सकते हैं और यह जो सारणिक या यह जो आवियू आपको दिखाई दे रहा है यह आई है तो यह समी करण दो तो समी करण एक वाद दो से से हम यह लिख सकते हैं कि A into adjoint A बराबर determinant A into I equal to adjoint A into A adjoint A into A और यही हमें सिद्ध करना था